विश्व प्रसिद्ध तिरुपति मंदिर के प्रसादम में मिलावट को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है और ये दावा किया जा रहा है कि मंदिर के प्रसादम में यानी कि लड्डू में जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल होता था, मछली के तेल का इस्तेमाल होता था। andra pradesh के मुख्यमंत्री chandrababu naidu की ओर से 18 सितंबर को विधायक दल की मीटिंग के दौरान एक आरोप लगाया गया कि पूर्ववर्ती सरकार, जब वाईएसआरसीपी की सरकार थी प्रदेश में, तब तिरुपति मंदिर के प्रसाद को घटिया सामग्री का इस्तेमाल कर तैयार किया जाता था और उस दौरान जानवरों की चर्बी का भी इस्तेमाल होता था, मछली के तेल का इस्तेमाल होता था। हालांकि वाईएसआर कांग्रेस की ओर से इन आरोपों का खंडन किया गया है, लेकिन एक नए विवाद की शुरुआत हो गई है chandrababu naidu के इन आरोपों के बाद। और इसी बीच एक रिपोर्ट सामने आई है। ये रिपोर्ट तैयार की गई है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की ओर से और इस रिपोर्ट में जो बातें लिखी गई हैं उनके आधार पर भी अब बीजेपी के तमाम नेता और साथ ही साथ chandrababu naidu की पार्टी भी ये दावा कर रही है कि हमने जो आरोप लगाए थे वो सही हैं। दरअसल इस रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि जो घी का सैंपल लिया गया जांच के लिए, उस घी के सैंपल में जो एक फैट लेवल होना चाहिए उससे कहीं अलग फैट की मौजूदगी मिली है, जिस फैट को फॉरेन फैट कहते हैं। फॉरेन फैट किन किन चीज़ों में मौजूद होती है उसकी भी एक लिस्ट जारी की गई है इस रिपोर्ट के अंदर। रिपोर्ट की कॉपी इस वक्त मेरे हाथ में है, बहुत छोटे छोटे अक्षरों में है, तो मैं आपको पढ़कर बताती हूँ। फॉरेन फैट किन किन चीज़ों में मिलती है? Soybean oil, sunflower oil, olive oil और इसी के साथ ही cotton seed and fish oil में भी मिलती है। और यही वजह है कि इस रिपोर्ट को भी अब आधार बना रहे हैं ये लोग और कह रहे हैं कि हाँ, फिश ऑयल का इस्तेमाल लड्डू को बनाने के दौरान होता था। क्या आरोप हैं वो आपको बता दें। वाईएसआर की ओर के ऊपर जब आरोप chandrababu naidu की ओर से लगाए गए हैं तो वाईएसआर ने तो खंडन कर दिया, लेकिन अब बीजेपी के कई नेता हैं, मंत्री हैं, सांसद हैं जो कि वाईएसआर कांग्रेस पर निशाना साध रहे हैं। ट्विटर पर एक जंग से शुरू, शुरू हो चुकी है। ट्विटर पर कपिल मिश्रा लिखते हैं कि तिरुपति जी के प्रसाद में मिलावट का जो पाप किया गया वो अक्षम्य है। अंग्रेजों की ऐसी ही एक गलती के बाद मंगल पांडे जैसा योद्धा खड़े हो गए थे। वहीं रवि भदौरिया हैं, वो लिखते हैं जगन रेड्डी गैर हिंदू मुख्यमंत्री थे, उनके शासनकाल में तिरुपति बालाजी मंदिर के लड्डू में बीफ और फिश ऑयल मिलाया जाता था। अब chandrababu naidu सरकार ने ये खुलासा किया है। ये तमाम बातें कही जा रही हैं। ट्विटर पर एक जंग की शुरुआत भी हो गई है। इसी बीच तिरुपति के श्री वेंकटेश्वर मंदिर का संचालन तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम यानी कि टीटीडी की ओर से किया जाता है और मंदिर की ओर से जितने प्रसादम की डिमांड की जाती है यानी जितने लड्डुओं की डिमांड की जाती है टीटीडी की ओर से ही वो सप्लाई की जाती है। नायडू ने एनडीए विधायक दल की मीटिंग के दौरान ये बात कही थी, घटिया सामग्री के इस्तेमाल की बात कही थी, जिसका खंडन किया गया था वाईएसआरसीपी की ओर से। लेकिन अब जब रिपोर्ट सामने आई है तो इसे लेकर एक बार बवाल और ज़्यादा तेज हो गया है और यही सवाल हो रहा है कि क्या तिरुपति मंदिर के प्रसाद में, लड्डू में जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल हो रहा था, मछली के तेल का इस्तेमाल हो रहा था? ये बवाल फिलहाल थमता नहीं दिख रहा है।